नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Agni 24 into seven में। आज के वीडियो में हम करेंगे एमपी जीके के इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों का डिस्कशन। और जैसा कि पता आपको पता है कि मध्य प्रदेश सब इंजीनियर एग्जाम जो कि चा ट्वेंटी फोर सितंबर को होने हैं और उस एग्ज़ाम में 200 मार्क का क्वेश्चन होगा, जिसमें 14 मार्क जो कि जीएस से पूछे जाएंगे। तो आइए जीएस के उन इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों को कवर करते हैं जो कि MP sub engineer exam point of view से काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं। तो आइए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। मध्य प्रदेश के सबसे महत्वपूर्ण और पवित्र न, नदी द्वीप है तो ये है ओमकारेश्वर। ओमकारेश्वर जो कि एक खंडवा डिस्ट्रिक्ट में जो कि पवित्र नदी द्वीप है। उसके अलावा ओमकारेश्वर में अगर करंट की न्यूज़ बात करें तो 600 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट बना हुआ है। और मध्य प्रदेश की राजधानी जो कि भोपाल है। उसके बाद ओमकारेश्वर का दूसरा नाम क्या था तो मंधाता, जो कि ओमकारेश्वर का दूसरा नाम भी है। और ओमकारेश्वर पे, ओमकारेश्वर कहाँ, किस नदी द्वीप पे है, किस नदी पर ये जो प्लेस है तो ये नर्मदा नदी पर है। और नर्मदा नदी जो कि मध्य प्रदेश की जीवन रेखा नदी कही जाती है। और नर्मदा नदी की लंबाई जो कि मध्य प्रदेश में तेरह बारह किलोमीटर पूरे ओवरऑल लंबाई होती है, और जबकि मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी की लंबाई एक हज़ार सतहत्तर किमी फ्लो होती है। नर्मदा नदी मध्य प्रदेश की जीवन रेखा नदी कही जाती है। नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में जबलपुर में भी बहती है और जबलपुर में धुआंधार जलप्रपात बनाती है। उसके अलावा नर्मदा नदी जो नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ से होता है तो नर्मदा नदी का उद्गम जो कि अनूपपुर जिले में, अनूपपुर जिले के ओमकारेश्वर अमरकंटक जगह से होती है। अमरकंटक से तीन प्रमुख नदियां निकलती हैं, नर्मदा, सोन और जोजिला। और नर्मदा नदी जो कि ईस्ट टू वेस्ट फ्लो करने वाली नदी है। और ईस्ट टू वेस्ट फ्लो करने वाली भारत में चार नदियां हैं। चार नदियां कौन कौन सी हैं तो उनको याद करने का ट्रिक है समानता। समानता से अगर याद करें तो साबरमती, माही, नर्मदा और ताप्ती, ये चार नदियां जो कि पूर्व से पश्चिम बहती हैं, यानी ईस्ट टू वेस्ट फ्लो करती हैं ये चार प्रमुख नदियां। तो ओमकारेश्वर में एक ज्योतिर्लिंग भी है। उसके अलावा ओमकारेश्वर में 600 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट भी लगा है। उसके अलावा ओमकारेश्वर जो कि हिंदू धर्म के हिसाब से एक पवित्र स्थान भी है। तो यह मध्य प्रदेश का पवित्र नदी द्वीप ओमकारेश्वर है। आते हैं दूसरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में। निम्नलिखित शहरों में से कौन सा जिला भारत के जिब्राल्टर के नाम से जाना जाता है? तो ये भारत के जिब्राल्टर ग्वालियर को जाना जाता है। ग्वालियर जहां सिंधिया साम्राज्य की सिंधिया साम्राज्य का वर्चस्व रहा है और ग्वालियर जो कि ओल्ड सिटी के रूप में भी जाना जाता है।
भिंड जिले में पृथ्वीराज चौहान द्वारा निर्मित मंदिर का क्या नाम है? तो भिंड जिले में पृथ्वीराज चौहान द्वारा निर्मित जो कि वनखंडेश्वर मंदिर है। और पृथ्वीराज चौहान ने दो लड़ाई लड़ी थी ग्यारह सौ इक्यानवे में और ग्यारह सौ बानवे में। और ये तराइन का प्रथम लड़ाई और तराई का द्वितीय लड़ाई जो कि पृथ्वीराज चौहान द्वारा लड़ी गई थी। और पृथ्वीराज चौहान ने प्रमुख मंदिर का निर्माण कराया, वह वनखंडेश्वर मंदिर है। रामधारी सिंह दिनकर निम्नलिखित पुस्तकों में से किस ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो उर्वशी, जो कि रामधारी सिंह दिनकर की प्रमुख पुस्तक थी, उसे ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। हिंदी साहित्य में कितने पुरस्कार दिए जाते हैं? तो हिंदी साहित्य में जैसे कि ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है, साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जाता है, उसके बाद सरस्वती सम्मान दिया जाता है। उसके बाद उर्वशी, जो कि रामधारी सिंह दिनकर की प्रमुख रचना है, और इस पुस्तक पे रामधारी सिंह दिनकर को जो कि ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा गया। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से किस जिले में सबसे बड़ा, किस जिले को सबसे बड़ा उत्पादक है सोयाबीन का? तो जो कि सबसे बड़ा उत्पादक है, किस चीज़ का सबसे बड़ा उत्पादक है? सॉरी, तो मध्य प्रदेश सबसे बड़ा उत्पादक किस किस चीज़ का है? तो सबसे पहले सोयाबीन, और सोयाबीन जो कि प्रोटीन के लिए काफ़ी फेमस है। प्रोटीन और ग्रा प्रोटीन के लिए दो चीज़ें फेमस होती है, पहला तो सोयाबीन और दूसरा ग्राउंडनट यानी मूंगफली, जो कि प्रोटीन के लिए फेमस होती हैं। तो मध्य प्रदेश जो कि सबसे ज़्यादा उत्पादन सोयाबीन का होता है, इसीलिए मध्य प्रदेश का नाम सोया स्टेट सोया स्टेट नाम से भी जाना जाता है। उसके अलावा मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा बाघ पाए जाते हैं, बाघ पाए जाते हैं, इसलिए मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट नाम से भी जाना जाता है। उसके अलावा मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो कि यहीं पर पन्ना पन्ना में जो कि यहाँ पे डायमंड पाया जाता है। मध्य प्रदेश में सोना जो कि बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में पाया जाता है, इसे स्वर्ण स्टेट भी नाम से जाना जाता है। मध्य प्रदेश में बहुत सारी नदियाँ बहती हैं, इसलिए यहाँ इसको नदियों का मायका भी कहते हैं। नदियों का मायका जो कि मध्य प्रदेश को कहा जाता है। और मध्य प्रदेश की प्रमुख नदी तो नर्मदा, सोन, माही, चंबल, बेतवा, केन, ये सब मध्य प्रदेश की प्रमुख नदियाँ हैं। नूरजहाँ एक दुर्लभ प्रजाति है जिसकी खेती मध्य प्रदेश में की जाती है, तो यह आम की खेती होती है। आम की खेती जो कि मध्य प्रदेश में की जाती है।
उसके बाद मध्य प्रदेश का जीआई टैग किसको अभी जीआई टैग उस चीज़ को दी जाती है जो कि उस पार्टिकुलर एरिया में फेमस हो। जैसे कि मध्य प्रदेश में चिन्नौर चावल, चिन्नौर चावल एक किस एरिया में दिया गया? तो चिन्नौर चावल जो कि बालाघाट डिस्ट्रिक्ट को दिया गया। बालाघाट जो कि उत्तर में बसा हुआ एक डिस्ट्रिक्ट है, जहाँ पर सेक्स रेशियो जो कि 1021 है, जो कि मध्य प्रदेश का हाईएस्ट है। और सबसे कम कहाँ पे होता है? तो वो भिंड ज़िले में होता है। बालाघाट की गंगा किस नदी को कहा जाता है? तो बालाघाट की गंगा, बालाघाट की गंगा किस नदी को कहा जाता है? तो वहाँ की प्रमुख नदी वेन गंगा को बालाघाट की गंगा कहा जाता है। नूरजहाँ एक दुर्लभ प्रजाति की किस खेत जिसमें खेती मध्य प्रदेश में की जाती है? तो वो आम है। जरदालू आम कहाँ का फेमस है? तो जरदालू आम जो कि महाराष्ट्र का एक फेमस आम है। उसके बाद जलगांव केला जो कि महाराष्ट्र का है। सोजत मेहंदी जीआई टैग कहाँ का मिला है? तो ये राजस्थान का है। तो नूरजहाँ आम जो कि आम ए, जो कि मध्य प्रदेश की एक आम की प्रजाति है। मालदा मालदाहा आम कहाँ का है? तो ये आम जो मालदहिया आम है वो है वेस्ट बंगाल का। मध्य प्रदेश में पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में संशोधन उन्नीस सौ चौरानवे और निन्यानवे में किसके बीच किया गया? तो ये आठ बार किया। कितने बार किया गया? तो आठ बार। पंचायती राज अधिनियम किस कमेटी के रिकमेंडेशन पर आया था? तो ये आया था बलवंत राय मेहता समिति के रिकमेंडेशन पर। बलवंत राय मेहता समिति ने रिपोर्ट कब दी थी? तो 1977 में बलवंत राय मेहता ने रिपोर्ट दी थी। उसके अलावा द्विस्तरीय यानी टू टीयर पंचायत का जो दिया था उसने किसे किसे दिया था? तो उसको दिए थे अशोक राय मेहता, अशोक अशोक मेहता ने दिए थे दो स्तरीय, जबकि बलवंत राय मेहता जो कि तीन स्तरीय पंचायती राज सिस्टम को दिए थे। उसके बाद पंचायती राज अधिनियम जो कि अगर विलेज के लिए बात की जाए तो इस संविधान के कौन से पंच अनुच्छेद में आता है, संशोधन में हुआ था? तो 73। म्युनिसिपालिटी किस अधिनियम कौन से अमेंडमेंट में हुआ यानी संशोधन में? तो 74 अमेंडमेंट में म्युनिसिपालिटी हुआ। उसके बाद ग्राम पंचायत में जो कि पंचायती राज अधिनियम में जो कि ग्रामीण के लिए कितनी सब्जेक्ट की बात की गई? तो 29 सब्जेक्ट की बात की गई, जबकि म्युनिसिपालिटी में 18 सब्जेक्ट पर बात की गई।
उसके अलावा पंचायती राज स्थापना की बात संविधान के कौन से अनुच्छेद में की गई? तो ये अनुच्छेद 40 में की गई थी। मध्य प्रदेश राज्य बीज व फार्म विकास नियम अधिनियम कब विकसित किया? तो यह 1980 में विकसित किया। यह 1980 में जो कि विकसित किया बीज और फार्म अधिनियम। उसके अलावा नाबार्ड की स्थापना कब हुई? तो नाबार्ड जो कि एक एग्रीकल्चर बैंक है और इसकी स्थापना जो कि 1982 में हुई। उस समय कांग्रेस गवर्नमेंट थी, उस समय सिक्स फाइनेंशियल चल रहा था। और नाबार्ड की स्थापना किस कमेटी के रिकमेंडेशन पर हुई? तो शिवरमन कमेटी के रिकमेंडेशन पे हुआ था। और नाबार्ड जो कि एग्रीकल्चर बैंक है। मध्य प्रदेश के किस जिले में सनोदा का किला है? तो मध्य प्रदेश में सनोदा का किला सागर में है। शिवपुरी का सूर्य मंदिर स्थित है तो सेसाई में शिवपुरी का सूर्य मंदिर स्थित है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? तो यह स्थित है भोपाल में। भोपाल जो मध्य प्रदेश की राजधानी है और भोपाल जो कि अलग हुआ था 1972 में सीहोर तहसील से। और भोपाल में दो लेक पाई जाती हैं, अपर लेक और लोअर लेक। और भोपाल की जो लेक है इसे एक रामसर साइट का भी दर्जा दिया गया है, जो कि 2002 में दिया गया था। उसके बाद भोपाल में एक वन्य जीव अभ्यारण्य है जिसका नाम है वन विहार अभ्यारण्य। उसके अलावा भोपाल की मेट्रो का नाम है राजा भोज मेट्रो। और भोपाल जो कि पांच पहाड़ियों पर बसा हुआ एक एक सिटी है। भोपाल में एक बी एच ई एल यानी भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड का भी एक जो कि ऑफिस, जो कि एक यूनिट है। उसके अलावा भोपाल के प्रमुख स्टेशन जैसे कि हबीबगंज स्टेशन का नाम बदल के क्या कर दिया गया है, तो उस स्टेशन का नाम रानी कमलापति रेलवे स्टेशन कर दिया गया है, जो कि आईएसओ सर्टिफाइड रेलवे स्टेशन है। और उसके अलावा हबीब जो कि रानी कमलापति रेलवे स्टेशन है, उस उसको किस कंपनी ने कंस्ट्रक्शन करवाया, तो बंसल कंपनी ने करवाया। साथ ही जो कि आईएसओ सर्टिफाइड जो कि रेलवे स्टेशन है और यह रेलवे स्टेशन जो कि फर्स्ट प्राइवेट रेलवे स्टेशन भी है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय जो कि भोपाल में स्थित है। मध्य प्रदेश सिंचाई अधिनियम किस वर्ष अधिनियमित किया गया, तो 1931 में अधिनियमित किया गया। उस समय अगर करंट की बात की जाए यानी हिस्ट्री की बात की जाए तो उस समय गांधी इरविन पैक्ट भी हुआ था। गांधी इरविन पैक्ट अगर बात की जाए तो गांधी इरविन पैक्ट जो कि 1931 में हुआ। उसके बाद नेहरू पुणे एक्ट भी 1931 में हुआ। इस समय अगर और बात की जाए तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, सेकेंड गोलमेज सम्मेलन हुई हुआ।
गोलमेज सम्मेलन 1931 में हुआ। और इसी समय भगत सिंह को फांसी दी गई थी 23 मार्च 1931 को भगत सिंह को फांसी दी गई थी। भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु तीनों लोगों को फांसी दी गई थी उसी दिन। मध्य प्रदेश शासन द्वारा शासन द्वारा गठित स्थानीय स्वशासन समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो काशी प्रसाद पांडे, जो कि स्थानीय स्वशासन कमेटी के जो कि अध्यक्ष थे। मध्य प्रदेश में कुफरी बादशाह, कुफरी चंद्रमुखी निम्नलिखित में से किस फसल की प्रजाति है? तो ये आलू की प्रजाति है। जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पे स्थित है? तो ये जबलपुर में स्थित है। और जबलपुर में प्रमुख नदी कौन सी बहती है? तो नर्मदा नदी बहती है और नर्मदा नदी के किनारे धुआंधार जलप्रपात है। उसके अलावा नर्मदा नदी जो कि मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कही जाती है। और जबलपुर की बात करते हैं तो जबलपुर में जो कि वहाँ का पहला या मध्य प्रदेश का पहला engineering college, first engineering college जो कि जे आई सी यानी Jabalpur J E C Jabalpur engineering college जो कि यहाँ पे उन्नीस सौ सैंतालीस में खोला गया था। उसके बाद मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट, मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट अगर बात की जाए तो ये जबलपुर में है। निम्नलिखित में से किस स्थान में अल्काइड फैक्ट्री निर्मित है? तो नीमच में अल्काइड फैक्ट्री जो कि है। किस वर्ष भोपाल भोपाल में राष्ट्रीय वन प्रबंधन संस्थान द्वारा स्थापित किया गया? तो 1982 में स्थापित किया गया। उमरिया में बांधवगढ़ किले किस देव से शेष छई मूर्ति देखा जाता है? तो भगवान विष्णु की मूर्ति को देखा जाता है। सीहोर में प्रसिद्ध मंदिर का नाम बताइए जिसके बारे में कहा जाता है कि इसका निर्माण विक्रमादित्य द्वारा की कराया गया और इसकी मरम्मत पेशवा बाजीराव द्वितीय द्वारा की गई। तो सिद्ध गणेश मंदिर जो कि सीहोर जिले में है। और सीहोर से कौन सा डिस्ट्रिक्ट अलग हुआ था? तो भोपाल अलग हुआ था 1972 में। तो इस तरह से हमने आज मध्य प्रदेश जीके के इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों का किया डिस्कशन और अगली वीडियो में हम मिलेंगे और उसमें करेंगे और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों का डिस्कशन। उससे पहले आप हमारे ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें। Thank you so much.